Hello guys, welcome again. तो आज हम देखेंगे एलिलिक हैलोजिनेशन, ठीक। तो इसके पहले भी हमने एलिलिक एंड बेंजिलिक हैलोजिनेशन देखा है, ठीक। तो आज हम क्या देखेंगे, उसका मैकेनिज्म देखेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, उसका मैकेनिज्म देखेंगे। तो हमने पहले इसके रिएक्शन देखी थी, that is C H three C H double one C H two. यहाँ पर ये जो कार्बन है, ठीक है, ये कार्बन, ये कौन सा कार्बन है, एलिलिक कार्बन है, ठीक। कौन सा कार्बन है ये, एलिलिक कार्बन है। तो जब हम इसको क्या करते हैं, NBS, ठीक है, that is N bromosuccinimide से रिएक्ट करते हैं in presence of ultraviolet light and the solvent that is C C L four. तो हमें क्या मिलता है, जो ये एलिलिक पोजीशन है इस पर क्या हो जाता है, ब्रोमिनेशन। इस पर क्या होता है, ब्रोमिनेशन होता है। तो यहाँ पर एडिशन ऑफ ब्रोमीन, ठीक। तो इस तरह से क्या मिलता है हमें, प्रोडक्ट मिलता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका मैकेनिज्म देखेंगे, ठीक है। बाय मैकेनिज्म क्या करेंगे, हम इसको समझेंगे कि ये कैसे होता है। तो सबसे पहले जब क्या करेंगे हम, स्टेप फर्स्ट में, स्टेप फर्स्ट, तो यहाँ पर होगा क्या है, जो हमारा NBS है, that is NBS का स्ट्रक्चर कैसा है, कुछ इस तरह से है, that is NBS, this is the structure of NBS, okay. तो जब हम इसको in presence of ultraviolet rays and the solvent C C L four, तो हमें क्या मिलेगा, कुछ इस तरह का प्रोडक्ट मिलेगा, that is C H two C H two C double bond O N C double bond O, ठीक है, that is free radical plus bromine free radical मिलेगा, ठीक है। इस तरह से क्या होगा, वहाँ पे फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। ब्रोमीन फ्री रेडिकल क्या हो जाएगा, जनरेट हो जाएगा, ठीक है, from the NBS, from NBS. Then step two, step two में क्या होगा, तो जो हमारा ये वाला, ठीक है, एलिलिक जो भी हमारा कंपाउंड है उसका क्या हो जाएगा, C H two C H double bond C H two. तो ये जो हाइड्रोजन है, ठीक है, this hydrogen is a allylic hydrogen, okay, this is a allylic hydrogen. तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से रिमूव हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से क्या हो जाएगा, ये रिमूव हो जाएगा और वहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो ब्रोमीन फ्री रेडिकल है, ठीक है, इसके साथ क्या हो जाएगा, वो अटैच हो जाएगा और हमें क्या मिलेगा, कुछ इस तरह से प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है, प्लस एच बी आर बाहर हो जाएगा। Okay, this is called as a allylic free radical. Okay, तो यहाँ पर ये जो बॉन्ड है तो इसका जो एक इलेक्ट्रॉन है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा और दूसरा इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, इधर यानी इस वाले बॉन्ड पर शिफ्ट हो जाएगा, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा वहाँ पर, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, ठीक। Then हम देखेंगे स्टेप थ्री। स्टेप थ्री में क्या होता है, स्टेप थ्री, तो यहाँ पर जो हमारा दूसरा वाला, ठीक है, सो this H B R, यहाँ पर क्या है, एच बी आर फॉर्म हुआ है, तो this H B R reacts with, reacts with new N B S, ठीक है, न्यू NBS, तो जो नया वाला NBS है यानी N bromosuccinimide and generate B R two. Okay, तो जो हमारा NBS है, दूसरा वाला NBS, तो इसके साथ क्या हो जाएगा, ये अटैक हो जाएगा। इस तरह से हमारा NBS है। ओके, तो इसके साथ कौन अटैक करेगा अभी, एच बी आर, ठीक है, इसके साथ कौन अटैक करेगा, that is जो हमारा एच बी आर है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये प्लस का साइन है, ठीक है। तो ये किसके साथ अटैक करेगा, एच बी आर के साथ अटैक करेगा। Okay, then H B R में भी एक इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाएगा, दूसरा इधर शिफ्ट हो जाएगा, और हमें क्या मिलेगा, then that is C H two C H two C double bond O N H C double bond O, ठीक, that is a succinimide. क्या मिलेगा हमें, सक्सीनामाइड मिलेगा, प्लस क्या बचा है, that is a B R, और साथ में क्या बचा है, बी आर और दूसरा वाला बी आर, ठीक है, that is B R B R, okay, ये वाला बी आर और ये वाला बी आर, ठीक। Then step four, that is step four. तो स्टेप फोर में क्या होता है, दिस बी आर टू, अभी जो बी आर टू फॉर्म हुआ था, ठीक है, this B R two molecule, okay, bromine molecule now attack, attacks on allylic, on allylic free radical to form product, okay, to form product, ठीक। तो जो हमारा फ्री रेडिकल फॉर्म हुआ था that is C H two C H double bond C H two, है ना, ये एलिलिक फ्री रेडिकल जो जनरेट हुआ था first allylic free radical plus ये क्या होगा, बी आर के साथ क्या हो जाएगा, बी आर टू के साथ रिएक्ट हो जाएगा, ओके। तो हमें फाइनल प्रोडक्ट क्या मिलेगा, that is the C H two B R C H double bond C H two, okay. This is called as a allyl bromide, this is called as allyl bromide, ठीक है गाइस। तो इस तरह से क्या होती है, मैकेनिज्म होती है।